अपने किसी भी मामले में सलाह मश्वरा ऐसे लोगों से लिया करो जिनके दिलों में अल्ला का खौफ हो, वक्त अच्छा हो या बुरा अल्ला का भी साथ नहीं छोड़ता, कोशिश करना की जिन्दगी में वो शक्स आपको हमेशा मुस्कुराता हुआ मिले जो आपको रोज आ जाए तो जुक कर उठा लेना चाहिए, हम अपने काम को इमानदारी से अंजाम देते हैं, हम वो नहीं जो किसी की महनत पर अपना नाम लिख दुनिया के रूबरू पेश करते हैं, अपनों को हमेशा अपने होने का एहसास दिलाओ, वरना वक्त आपके अपने को आपके जुक होते हैं, शीशे गलती से और रिष्टे गलत फहमी से तूटते हैं, वक्त और समझ एक साथ खुश किस्मत लोगों को मिलती है, कईों के अकसर वक्त पर समझ नहीं होती और समझ आने तक वक्त नहीं रेलता, बुरा चाहने वालों को कह दो इज़ते अल्ला देता है, इंसान अपनी गलती पर सीधा वकील बनता है, और दूसरों की गलती पर सीधे जज बन जाता है, अगर सुकून चाहते हो तो किसी का सुकून बरबाद ना करो और दिलों से नफरते निकाल दो, दूसरी की तकलीफ का अंदाजा जब होता है, तो फिर अपनी तकलीफ छोटी लगती है, अलहम्दुलिलाह अल्लाह ने जैसा भी रखा है, बहुत अच्छा रखा है, दौलत मंद की आजिजी जवानी की इबादत गरीब की सखावत गुनाहगार की तौबा अल्लाह को बहुत पसंद है, जो इश्क अल्लाह से किया जाता है, उसका तो कोई मोल ही नहीं, ज कैसे कोई अपनी गुमशुदा चीज के मिलने से खुश होता है, अपने रब से हमेशा अच्छी उम्मीद रखो, उस जात से जैसी उम्मीद रखोगे वैसा ही हासल होगा, लोग तुम्हारे कारणा में देखते हैं, रब तुम्हारी नियते देखता है, कभी भी किसी से और खुदा को तुम से मोहबबत हो गई, जो लोग दिल से फिक्र करते हैं वो जुबान से जाहिर नहीं करते, रिष्टा वही कायम होता है, जो दिल से हो जरूरत से नहीं, सब्र के साथ आसानी का इंतजार करना इबादत है,